गाजियबाद के लोनी में बुजर्ग की पिटाई और दाड़ी काटने के मामले में पुलिस लगातार का रवाई कर रही है उसी कड़ी में अब पुलिस ने मुख्य आरूपी प्रवेश गुर्जर और उसके साथ ही कल्लू गुर्जर पर गेंग्स्टर एक्ट लगाया है बदाने की लोनी में एक बुजर्ग की पिटाई और दाड़ी काटने का वीडियो तेजी से वाईरल हुआ था मामले में पुलिस का ये आरोपियों को गरतार कर चुकी है केंद्रिय ग्रामेर विकास राज्य मंत्री साथभी निरंजन जोती विरिंदावन पहुँची यहां उन्होंने ठाकुर बांके बेहारी महराज को दर्शन कर पूझ आर्चना की इस दोरान उन्होंने लोगों से वैक्सीन लगवानी की अपील की साध्वी निरंजन जोती ने कहा कि अभी कोरुना खत्म नहीं हुआ है इसलिए सावधानी बरतने और कोरुना प्रोटोकॉल का पालन करने की जरूरत है धर्मांतरण मामले पर उन्होंने कहा कि धर्मांतरण पहले भी होता था लेकिन योगी सरकार में ऐसा करने वालों की पोल खुल रही है कि जब भी आपकी बारी आए वैक्सिन जरूर लगवाएं और दूसरों को प्रेडित करें क्योंकि एक यही है हमारे कुरोना जैसी महामारी से बचने का कवच और पोटोकॉल का भी पालन करें जो एक कुरोना का पोटोकॉल है मार्स जरूर पहने और सावधानिय बरत जैसे क्योंकि अभी कुरोना गया नहीं है ऐसा मत सोचे कि कुरोना चला गया है हमें अभी बहुत सावधानी बरतनी की जुरूरत है मैं आपके चैनल के मांद्रिम से आग्रे करती हूँ कि काम भी करें और सावधानी बरते हैं देखे ये धर्मांतर तो सिल्चिला पहले से था मैं बदाई देती हूं आनी मुखंत्री योगी आधितनाजी को जिनोंने कठोर्ता से कदम उठाया है और धर्मांतर करने वालों की अब पोल खुल रही है हम मैं एक बात पूछना चाहती हूं देख के जितने भी सेकुलर लोग हैं इस विसे पर क्यों नहीं बोलते धर्मांतर तो धर्मांतर उसका विरूद करना चाहिए चाह कोई भी हो हम धर्मांतर के पक्षमी नहीं है धर्मांतर का विरूद होना चाहिए धर्मांतर में जो संभल में एक महंत का हर्स फायरिंग करते वीडियो सोचल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है मामला सदर कोतवाली का है एक फंक्शन में महंत हर्स फायरिंग करते नजर आ रहे हैं जानकारे के मुदाबिक फायरिंग करने वाला शोक्स शहर के प्रसिद्ध मंदिर का महंत है जिसका वीडियो अब जम कर वाइरल हो रहा है रायबरेली में मुनवर राणा के बेटे तबरेज राणा पर गोली चलाने के मामले में रायबरेली पुलिस ने बड़ा खुलासा किया है पुलिस का कहना है कि तबरेज ने खुद पर गोली चलवाई थी क्योंकि वो जमीनी विवाद में चाचा और चचेरे भाईयों को फसाना जाता था शहर कोदवाली पुलिस और S.O.G. ने मामले में चार लोगों को गिरफतार किया है वहीं तबरेज फिलहाल फरार चल रहा है जोसे पकड़ने के लिए रायबरेली पुलिस लखना उगई थी जो जिसने की इस घटना के पूरी प्लाइनिंग में उसका साथ दिया वह यहां जन्मद रायबरेली में वोल डिंग लगाने का काम करता है और कारेज ने हली आनिक ये काहा था कि तुम यह काम करवा दो तो चुनाव का जितना भी काम रहेगा उससे संबंदि जितने भी वोडिंग्स लगानी होंगी यह सारे काम में तुम ही से करवाऊंगा इस प्लैनिंग के अधार पर हलीम ने और सुल्टान ने दो लड़कों को राइवरेली के यह काम दिया कि वो जाकर इनकी गाड़ी पर फाइरिंग करें वो दो जो शूटर्स थे उनको भी घिरफतार कर लिया गया है उन शूटर्स का नाम सबेंद्रित्रिपाटी और शुबं सरकार है इनके पास से वो पिस्टल जिससे की इन्होंने फाइरिंग की थी वो बरामद हो गई है जो वोटर साइकल जिससे की यह आय थे घ्रटना कालिट करने वो बरामद हो गई है यह जो कपड़े पहन के वहां पे आये थे वो बरामद हो गया है सीजी पीवी फुटेज के अधार पे इनके शिनाप पेड़ ली गई है इसी है एक और बात इसमें प्रकाश में आई कि तब्रेज द्वारा एक सिम अलग से लिया गया था इससे की सिर्फ और सिर्फ हलीन से बातचीब की गई और इस घटना की पूरी प्लैनिंग की गई इसके अलावा भी हमारे पास कुछ साक्षे हैं जो की यहां बताना उचित नही कर सकते हैं जिसे हम नियाले के समझ रस्तोत करेंगे अब तक हम लोग चार लोगों की गिरफतारी जो जो की शूटर्स थे उन दोनों की दो जो की प्लैनर्स थे शूटर्स के नाम सतेंद्र त्रिपाटी और शुबं सथकार है इनको गिरफतात किया गया है इनकी के अधार में CCTV फूटेज के अधार पे जो अन्य टेकनिकल एविडेंस हमें मिले हैं उनके अधार पे इन्हें नहीं कभी रक्षा में देजा जा रहा है तब रेज आज के डेट में हमारा वांचित है जिसके गिरफतारी के प्रियास किये जारे है और जल से जल उसे भी गिर सहसो ब्लॉक के कनोजा खुर्द गाव के प्रधान की इलाज के दोरान अस्पताल में मौत हो गई वहीं मिर्तक प्रधान के भाई ने चुनावी रंजिश के चलते हत्या का आरोप लगाया है बता दें कि हफते बर पहले बहरिया में भतीजी के बड़े पार्टी के बाद प बाबू गंज बाजार में शव को रखकर चुका जाम कर दिया इस दोरान पुलीस और ग्रामेणों के वीच जड़ब्वे हुई और ग्रामेणों ने पुलीस पर पत्राव कर दिया जिसमें सुराय इनायित थानाद्यक्ष को गंभीर चोटाई है जिसके बाद पांच थानो के पुलिस ने मोर्चा संभाला तब जाकर प्रदर्शन खत्म हुआ जहांसे के मौरानीपूर में एक यूबक ने शक के चलते पत्नी की गलारेट कर हत्या कर दी जानकारी के मुदाबिक दोनों के बेच विवाद हुआ था जिसके बाद गुस्ते में आकर यूबक ने वारदा कि अज़ने और यह ज़ा गारा काटियां कि अब गच्री खराब लगता तो इस अब लग में नहीं नहीं हो गया आप उसकत कहा हुआ तो सब स्ब्सक्राइब हमको हमारी सब्सक्राइब ने या पर से उस्वाद में नाटा गलत है इसा रास्ते में रखड़ा हुआ तो नहीं माने यह दिये दूए अबस कर रात में क्या हुआ है अब में लूट लाए था पर बच्च लाया तो तो पानी मिला यह मान्यूप 40 गार रहे हैं वह समें तोड़ा सापाई नहीं दे जाता है एक कर शवादी नहीं अधिया रहता हहां है भूट आपकर सब्स्सक्राइब नहीं दूए अधे आपके शाल करता है अबस काता हुआ है है इस्त। और दूए आपके रहता है नहीं देने और आशकुई गीन को अब्सक्तों हम आपके धूंदे आता हम आपके शुआ रहीं गया दूख तो जैसे बात होते हैं लिकित आपको यसा क्यों लगा कि हम इनका रहत्चा कर गए बच्छे ही हैं आपके फोड़ी कोटे अब यह गुष्छा रही थी बच्छा रही है अब जला काथनी को तहां आए हम सीरे यह थानी आप कैसे आप लबाला ले ना कैसी आपको कहीं ले जाना हुआ है आपको कहां से हैं आप इजय पूल यह जो मेंटका है यह कौन थी आपके हमारी लड़की थी उसके संगे बहुत घटना हुआ बहुत इस अधिसों पर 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 परसां करते थे फून से बात ने करने देते थे हम लोगों से बात करते थे चिला थे शिला देते ना भुजाय कर हमारा नाम रोजी है हम पनना से हैं हम उसी बहन है हम लोगों को पता था एक मैंने से बहुत जास्ती कर रहा था वह कुछ बात होती थी सासदूर पोलते थे उठा तैयारी लगा जापने का हमेशा दैच के पीछी आदमी वहमेशा तंगी करता था अपने घर से यह लाग मावाब से बोला हम लोग पंदरा दिन पहले मिलने आया थे लेकि हमारी बहन क जासे के पूंस्ताने अलाके में पुलिस और बदमाशों के बीच मुटबेड हुई मुटबेड में दो बदमाश गोली लगने से घैल हो गए हैं वहीं तीन बदमाश फरार होने में काम्याब रहे ग्रफतार दो बदमाशों के पास से दो तमंचे कार्टूस और 80,000 नगदी बरामत की गई है दरसल पुलिस को बदमाश के श्वाहपूर स्टेंड में व्यापारी के हातों से रुपीयों से भराब एक छुनने का भी आरोप है यह आप लोग सावदा आवगत हैं कि जहांसी के अंदर SSP सरकी निदेशन में पूरी जिन्दपद में चेक हैं हमें चल रहा है और क्योंकि पीशे मोट में घटना हु जिसे ही चेकिंगी आधिस था चेकिए रही थी तो उन दो मोट से दिखाई तो ना गिचर रोगन प्रयास क्या तो बदमास होने प्रीसे फार कर दिया है बहुत प्लिस ने बचाहं में आद्मरक्षार्थ आपने बचाते वे और बहुत ही मुझा करते वे उनकों फायर किया देर दो बदमास को लगी यह वहीं बदमास थे जिन्होंने लूट किया बाद में चली तो तीन बदमास थे वो अंधिरा का फादा बठा कर भाग गए उनके लिए कोमिंग जा रही है उनके पास से मुड़सा के लिए दो तमंचे बरामद है और तरह लेगा उनके बास लग अगर मुग किरने वाले हैं और विजनकरी कर रही हैं इसमें